इस वीडियो में आप PL/SQL के बारे में पढ़िएगा और ये वीडियो PL/SQL का सबसे पहला वीडियो है। अभी तक हम लोग SQL और SQL प्लस पूरे कोर्स में पढ़ चुके हैं। चलिए यहाँ से हम लोग अब अपना PL/SQL का स्टडी स्टार्ट करते हैं। यदि आपको याद होगा एक वीडियो हम लोग पढ़ चुके हैं जिसका टाइटल था what are SQL, PL/SQL, TSQL and SQL plus. हम रिकमेंड करेंगे कि इस वीडियो को एक बार और यहाँ पढ़ने से पहले देख लीजिए, क्योंकि हम लोग PL/SQL को यहाँ से पढ़ना शुरू कर रहे हैं और ये जानना ज़रूरी है कि SQL क्या है, PL/SQL क्या है, TSQL क्या है और SQL प्लस क्या है, तभी आप आसानी से PL/SQL को आप यहाँ पे समझ पाइएगा। PL/SQL का फुल फॉर्म होता है procedural language structured query language. यदि आप पिछला वीडियो देख चुके होंगे तो वहाँ पे आप सुने होंगे कि PL/SQL जो होता है वो Oracle द्वारा यूज़ किया जाता है और TSQL जो कि एकदम PL/SQL जैसा होता है और वह माइक्रोसॉफ्ट SQL सर्वर द्वारा यूज़ किया जाता है। PL/SQL में हम लोग variable declaration, variable assignment, selection, looping, conditional statements, procedures, function, cursor इत्यादि को आसानी से यूज कर सकते हैं और आने वाले वीडियो में हम लोग इस हर एक कॉन्सेप्ट को समझेंगे। ध्यान रहे हम लोग यहाँ पे PL/SQL पढ़ रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि हम लोग SQL या SQL प्लस को एकदम छोड़ दिए। PL/SQL हमेशा काम करता है SQL के साथ, यानी हम लोग अभी भी हम लोग SQL स्टेटमेंट्स को यहाँ पे यूज करते रहेंगे। SQL स्टेटमेंट में बेसिकली हम लोग डेटा मैनिपुलेशन यानी DML लैंग्वेज को हम लोग यूज़ करेंगे यहाँ पे, जिससे PL/SQL डेटा मैनिपुलेशन तथा ट्रांजैक्शन कर पाएगा। तो ओवरऑल PL/SQL एक तरह का ब्लॉक स्ट्रक्चर्ड लैंग्वेज होता है और यह ब्लॉक तीन पार्ट्स को मिलकर बनाया जाता है। सबसे पहला पार्ट होता है वो डिक्लेरेशन पार्ट होता है, जो दूसरा पार्ट होता है वो एग्जीक्यूटेबल पार्ट होता है और तीसरा जो होता है वो एक्सेप्शन हैंडलिंग पार्ट होता है। अभी आप अपने स्क्रीन पे वो तीनों पार्ट देख सकते हैं। सबसे पहला पार्ट है डिक्लेयर, और डिक्लेयर का यहाँ पे कोडिंग लिखा हुआ है जहाँ पे हम लोग अभी डैश डैश करके छोड़ दिए हैं। फिर बिगिन है, उसका यहाँ बिगिन का यहाँ पे स्टेटमेंट्स लिखा हुआ है और एक्सेप्शन है, जो कि एक्सेप्शन जो पार्ट होता है यहाँ पे ये ऑप्शनल पार्ट होता है, ये हर बार अवेलेबल नहीं भी हो सकता है। आने वाले वीडियो में हम लोग इन सभी को डिटेल में देखेंगे और इस वीडियो में हम लोग एक सिंपल PL/SQL फाइल को रन करेंगे और वहाँ पे समझेंगे कि कैसे ये दोनों डिक्लेयर और बिगिन जो पार्ट है इसको कैसे यूटिलाइज किया जाता है। तो इस डिक्लेयर पार्ट में हम लोग वेरिएबल और कांस्टेंट डिक्लेरेशन इत्यादि करते हैं। बिगिन पार्ट में जो भी होता है यहाँ पे हम लोग PL/SQL और SQL DML स्टेटमेंट्स या ट्रांजैक्शन या फिर मैनिपुलेशन इत्यादि स्टेटमेंट्स को हम लोग बिगिन पार्ट में लिखते हैं। और एक्सेप्शन में वो कोडिंग रहता है जो कि इन केस ऊपर में कोई भी एरर आता है तो एक्सेप्शन में जो कोडिंग रहता है वो उस एरर को हैंडल करता है और प्रॉपर आउटपुट देता है।
तो जैसा कि आप पिछले कुछ वीडियोस में हम लोग देखे थे कि कैसे हम लोग किसी एक फ़ाइल में डॉट एस क्यू एल फाइल रहेगा, वहाँ पे हम लोग एस क्यू एल कोड्स को लिखेंगे और यहाँ पे कमांड लाइन पे एस क्यू एल कमांड लाइन पे हम लोग उसको रन करेंगे। हम लोग सेम प्रोसीजर को यहाँ पे भी फॉलो करने जा रहे हैं। जैसे अभी आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ पे हम लोग E M P dot S Q L file बनाए हैं जो कि Oracle नाम के फोल्डर के अंदर में है, जी ड्राइव में है, और यहाँ पे हम लोग PL/SQL का कोडिंग लिखे हुए हैं। यहाँ पे सबसे पहला आप देख सकते हैं सर्वर जो होता है उसका आउटपुट ऑन किया गया है सेट कमांड का यूज करके, सेट सर्वर आउटपुट ऑन, और सबसे लास्ट में है सेट सर्वर आउटपुट ऑफ। इसका मतलब ये होता है जो भी हम लोग PL/SQL कमांड को रन करते हैं वो सर्वर पे रन करता है और उसको ऑन करना ज़रूरी होता है और एंड में ऑफ करना ज़रूरी होता है, तभी हम लोग आउटपुट देख पाएंगे। और आउटपुट हमेशा आता है जो बिगिन के अंदर में रहता है वही आउटपुट जनरेट करता है, यानी ये जो आउटपुट जनरेट करेगा उसको देखने के लिए हम लोग को सर्वर आउटपुट ऑन करना पड़ेगा। यहाँ पे हम लोग प्रॉम्प्ट और एक्सेप्ट को भी पढ़ चुके हैं। प्रॉम्प्ट का यूज़ करके हम लोग मैसेज डिस्प्ले कराएंगे और एक्सेप्ट का यूज़ करके हम लोग एन में जो यूज़र इंटर करेगा उसको रखेंगे। हम लोग प्रॉम्प्ट करेगा इंटर एम्प्लॉय नंबर, और ज्यों ही यूजर जो होगा वो एम्प्लॉय नंबर इंटर करेगा वो इस एन वेरिएबल जो है इसमें स्टोर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए हम लोग डिक्लेयर में भी बहुत सारा वेरिएबल डिक्लेयर कर रहे हैं। डिक्लेयर में जनरली हम लोग डिक्लेयर ही कोई पार्ट करते हैं, कोई भी चीज़ जो डिक्लेयर करना है हम लोग PL/SQL में वो डिक्लेयर ब्लॉक के अंदर में होता है। तो ये डिक्लेयर ब्लॉक है और ये बिगिन ब्लॉक है और यहाँ पे एक्सेप्शन ब्लॉक अभी है नहीं। आने वाले वीडियो में हम लोग एक्सेप्शन ब्लॉक को भी देखेंगे। डिक्लेयर में जैसे सबसे पहला है नेम, नेम वेरिएबल हम लोग डिक्लेयर कर रहे हैं और इस किस तरह का ये वेरिएबल होगा तो एम्प्लॉय टेबल के अंदर में ई नेम जो है उसी तरह का टाइप है ये, यानी ये परसेंट टाइप हम लोग यूज करते हैं। इसका यूज करके हम लोग इस कॉलम का टाइप इस नेम में असाइन कर सकते हैं। यानी इन केस फ्यूचर में यदि जो एडमिनिस्ट्रेटर है जिसका वो टेबल है वो इस, इस ई नेम का टाइप यदि चेंज करता है, यानी डेटा टाइप चेंज करता है, तो ये जैसा कि ये एम्प्लॉय का ई नेम का टाइप ले रहा है, यहाँ पे कोई हार्ड कोडेड नहीं है, यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है कि वो वैरकैर टू है या क्या है, यानी कोई हार्ड कोडेड नहीं है। इससे होगा क्या कि ई नेम यदि एडमिनिस्ट्रेटर चेंज भी करेगा उसका टाइप तब भी ये कोड रन करते हुए रहेगा, क्योंकि ये रन टाइम में जाकर के एम्प्लॉय टेबल के ई नेम का टाइप लेगा और इसमें नेम में बनाए रखेगा इसको। यानी ये नेम क्या है, वेरिएबल है जो, जो किस तरह का है, ई नेम टाइप का है। यहाँ पे एक डिपार्टमेंट वेरिएबल बनाए हैं जो एम्प्लॉय टेबल के डीपीटी नेम जो कॉलम है उसका टाइप ये है डिपार्टमेंट। फिर लोकेशन है, वो एम्प्लॉय टेबल के लोकेशन का टाइप होल्ड कर रहा है ये लोकेशन। यानी तीन डिक्लेरेशन यहाँ पे हम लोग किए। और यहाँ पे बिगिन में आप आकर के देख सकते हैं सेलेक्ट ई नेम, डीपीटी नेम और लोकेशन। ये जो तीनों जो कॉलम का नाम है वो टेबल में अवेलेबल है।
और यहाँ पे हम लोग एक चीज़ को अभी ध्यान से हटाते थे, जैसे ये सिलेक्ट जो किए हैं इनटू नेम डिपार्टमेंट और लोकेशन, समझिए अभी नहीं है। अभी आप क्या देखिएगा यहाँ पे select E name D P T name location from employee table where E I D equal to ten twelve. तो यहाँ पे टेन ट्वेल्व नहीं बल्कि जो यूज़र इंटर करके एन में रखा है वही चीज़ यहाँ पे E I D equal to जैसे टेन किया है तो यहाँ टेन हो जाएगा, यानी आप पहले भी पढ़ चुके हैं। अब चलिए हम लोग यहाँ से जो डिलीट किए हैं उस कोडिंग को लाते हैं, ये वाला coding into name department and location. ध्यान रहे हम लोग यहाँ नेम डिपार्टमेंट और लोकेशन तीन वेरिएबल बनाए हैं, यानी ये क्या करेगा, ये आउटपुट करेगा कोई एक रिकॉर्ड और वो रिकॉर्ड किस में स्टोर हो जाएगा तो नेम में, यानी ई नेम कहाँ जाएगा नेम में, डीपीटी कहाँ जाएगा डिपार्टमेंट, और लोकेशन कहाँ जाएगा तो इस लोकेशन वेरिएबल में। ध्यान रहे ये हम लोग इनटू का यूज करते हैं सिंगल रॉ के लिए, यानी सिंगल आउटपुट जो है उसको हम लोग इनपुट का यूज करके हम लोग वेरिएबल में स्टोर कर सकते हैं। आने वाले समय में हम लोग और पॉसिबिलिटीज यहाँ पे देखेंगे। तो यहाँ पे इन नेम जो क्या है वेरिएबल है, डिपार्टमेंट क्या है वेरिएबल है, लोकेशन क्या है वेरिएबल है, और वही वेरिएबल को यहाँ पे यूज़ किया जा रहा है। यानी कॉलम नेम जो एक्चुअल जो कॉलम नेम है वो हमेशा यूज नहीं होता, वो केवल कमांड के साथ यूज होता है, और कमांड क्या करता है उस सेलेक्ट करके उसको वेरिएबल में असाइन कर देता है। और यहाँ पे देखिए हम लोग तीन एक ही तरह का चीज़ लिखे हैं, D B M S underscore output dot put line, put underscore line है यहाँ पे। ये सब क्या करेगा सर्वर पे आउटपुट देगा, यानी लाइन एक राइट करेगा। सबसे पहला लिखेगा ये नेम, और देखिए यहाँ पे हम लोग सिंगल कोट के अंदर में नेम रखे हुए हैं और फिर यहाँ पे हम लोग डबल ये दे दिए हैं, जैसे इंटर जो की होता है उसके ऊपर में ये की होता है, शिफ्ट के साथ दो बार उसको दबाना पड़ता है तो आप ऐसा देख पाइएगा। तो यहाँ पे नेम और नेम जो वेरिएबल में यहाँ पे स्टोर किए हैं वो डिपार्टमेंट और डिपार्टमेंट में जो स्टोर है और लोकेशन। यहाँ पे प्रोग्राम को एंड कर रहे हैं, सेमी कोमा दे रहे हैं और यहाँ पे एक स्लैश दे दे रहे हैं। स्लैश एंड टर्मिनेशन होता है इसमें सर्वर में। और यहाँ पे जो हम लोग सर, सेट सर्वर आउटपुट किए हैं जो ऑन, उसको हम लोग क्या कर दे रहे हैं यहाँ पे ऑफ कर दे रहे हैं। तो चलिए अब हम लोग E M P dot S Q L को कमांड लाइन पे फायर करते हैं। यहाँ पे आते हैं हम लोग, फायर करने के लिए हम लोग लिखते हैं स्टार। आप ऑलरेडी इसको बहुत बार देख चुके हैं। स्टार्ट जी ड्राइव के अंदर में Oracle नाम का फोल्डर है, उसके अंदर में E M P dot S Q L हम लोग इंटर कर रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैसेज आ रहा है इंटर एम्प्लॉय नंबर। हम यहाँ पे टेन दे रहे हैं, इंटर कर रहे हैं और आप देख सकते हैं ओल्ड और न्यू। ओल्ड क्वेरी में आप देख सकते हैं एंड एन है और न्यू क्वेरी में आप देख सकते हैं टेन है यहाँ पे। और यहाँ आउटपुट में आप देख सकते हैं name Abhimanyu, department S E और लोकेशन गुड़गांव। और यहाँ पे मैसेज आप देख रहे हैं P L S Q L procedure successfully completed. आप देखिए यहाँ पे मैसेज है PL/SQL।
चलिए यहाँ पे एक और एक्सपेरिमेंट करते हैं। यहाँ पे जो ऑन है इसको हम लोग ऑफ कर देते हैं और यहाँ जो ऑफ है इसको हम लोग ऑन कर देते हैं, सेव कर देते हैं और दोबारा जब हम लोग रन करेंगे तो जो आउटपुट यहाँ पे आप देख रहे हैं नेम अभिमन्यु डिपार्टमेंट और लोकेशन, वो आप नहीं देख पाइएगा। हम लोग रन करते हैं, एम्प्लॉई नंबर 10 करते हैं और आप देखिए यहाँ पे ओल्ड क्वेरी बना, न्यू क्वेरी बना और P L S Q L procedure successfully completed और कोई आउटपुट नहीं है यहाँ पे। यानी ये देना हम लोग को मैंडेटरी है, इसको ऑफ करना और इसको ऊपर में ऑन करना जरूरी है, तभी हम लोग कोई भी आउटपुट यहाँ पे देख पाएंगे। एक चीज़ यहाँ पे हमेशा ध्यान रखिएगा, वो है जैसे हम लोग यहाँ पे जितना कॉलम लिखे हैं उतना ही इनटू के बाद हम लोग वेरिएबल का भी लिखे हैं, ये हमेशा मैच करना चाहिए। और यहाँ पे D B M S output put line का यूज़ करके हम लोग P L S Q L block जो है, ये बिगिन क्या है, P L S Q L block है, तो P L S Q L begin block के अंदर से हम लोग को यदि कमांड लाइन पे कुछ आउटपुट करना है, इसके लिए हम लोग लिखते हैं D B M S output dot put line. हमेशा इस चीज़ का हम लोग यूज़ करते हैं। उम्मीद करते हैं ये सिंपल प्रोग्राम जो PL/SQL का जो सबसे पहला प्रोग्राम हम लोग जो बनाए यहाँ पे, वो आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। आने वाले वीडियो में हम लोग और न्यू पॉसिबिलिटीज़ को एक्सप्लोर करेंगे। Thank you.